Welcome back friends, this is Deepak Dhyani. Pattern की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम pattern नंबर 12 सीख रहे हैं। गाइज आप वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे और बहुत सारी चीज़ों को सीख रहे होंगे। ये जो आपको pattern दिख रहा है, मैं आज आपको इसको दो तरीके से करके बताऊंगा, दो लॉजिक दूंगा, जो भी आपको पसंद आए तो आप उसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो गाइज आपने वीडियो लास्ट तक देखनी है, तभी आपको पता चल पाएगा कि वो दो लॉजिक क्या हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आपने अगर इस लॉजिक को देखें तो इसमें बहुत सारी सिमिलरिटी हैं जो हमने प्रीवियस करे हुए हैं अपने pattern. क्या है, एक तो रो हैं पाँच, कॉलम हैं पाँच, हर एक रो में उतने एलिमेंट हैं जितनी रो की संख्या है, मतलब हमारे तीन काम तो आसान हो गए हैं। अब चौथा यहाँ पर क्या है, ये हमेशा वन से स्टार्ट हो रहा है और टू के ऑर्डर में इंक्रीज हो रहा है। One three, one three five, one three five seven, one three five seven nine. तो ये यहाँ पर थोड़ी सा अलग है, एक तो वन से स्टार्ट हो रहा है और टू के ऑर्डर में इसकी कॉलम इंक्रीज हो रही है। तो कैसे लिखते हैं इसको भी हम बहुत आसान करेंगे। जो फॉर I equal to one से पहले मैं प्राइमरी वाला लिख देता हूँ जो नेसेसरी है, आई प्लस प्लस, एक से पाँच तक रो है। फॉर जे इक्वल टू वन से J less than equal to कहाँ तक जा रहा है, आई तक जा रहा है, मतलब जितनी रो की संख्या है, सपोज रो की संख्या एक है तो एक ही एलिमेंट आ रहा है, और जे प्लस प्लस, राइट। अब भाई मुद्दा वही है हमारा, क्या कि भाई प्रिंट क्या कराएं। तो आप प्रिंट के टाइम में यहाँ पर लिख दीजिए एन इक्वल टू वन से इनिशियलाइज कीजिए। अंदर लिखने का मतलब ये है क्योंकि हर एक बार जो कॉलम है वन से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो एन इक्वल टू वन लिख दिया है और एन यहाँ पर प्रिंट करा देता हूँ और एन को दो के ऑर्डर में इंक्रीज कर देता हूँ, n equal to n plus two, और आप इसके बाहर cout endl for new line ये लिख दिया। तो स्टार्ट करते हैं ड्राई रन। ड्राई रन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपकी लॉजिकल थिंकिंग को बहुत ज़्यादा इंक्रीज करता है और आप अपना आउटपुट गैस कर पाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। आई की वैल्यू एक है, एक पाँच से छोटा है, कंडीशन इज ट्रू। एन की वैल्यू एक है, जे एक से लेके कहाँ तक चलेगा, आई तक, मतलब एक बार चलेगा। तो one less than equal to one, condition is true. तो cout n, n read हुआ तो वन आ गया, बहुत सही है। जे की वैल्यू टू हुई, two less than equal to one, condition is बिल्कुल फॉल्स, लूप आपका एग्जिट कर गया है, एंडल हो गया है। आई की वैल्यू यहाँ से दो हुई, two less than equal to five, condition is true. N देखिए फिर से वन से स्टार्ट हो रहा है, वन से स्टार्ट हो रहा है। जे एक से लेके कहाँ तक चलेगा, आई तक, मतलब दो बार चलेगा। तो पहली बार जब सी आउट एन होगा तो नई लाइन पर वन आएगा, एन की वैल्यू अब क्या हो जाएगी, वन प्लस टू थ्री हो जाएगी। तो जब जे की वैल्यू टू हुई, two less than equal to two, condition is true, तो सी आउट एन आएगा थ्री। अब एन की वैल्यू यहाँ से फाइव हुई, जब जे थ्री होगा, three less than equal to two, condition is false, loop आपका एग्जिट कर जाएगा, बाहर आ जाएगा, एंडल हो जाएगा। आई की वैल्यू थ्री हुई, three less than equal to five, condition is true, N फिर से कहाँ स्टार्ट हो रहा है, वन से। आपका जो पहले पाँच हुआ था वो हट गया है, अब उसने उसको नई वैल्यू असाइन कर दी एन इक्वल टू वन। तो तीन बार चलेगा जे, एक तीन पाँच आ गया। जैसे ही जे की वैल्यू चार होगी, कंडीशन फिर से फॉल्स, नई लाइन पे आई चार होगा, चार लेस देन इक्वल टू पाँच, कंडीशन इज ट्रू, तो आपका आ जाएगा वन थ्री फाइव सेवन। तो ये ऐसे ऐसे चलता रहा। तो आइए इसका मैं आपको D V C plus plus में ये लॉजिक को इम्प्लीमेंट करके दिखाता हूँ। तो आपने यहाँ पर एन इक्वल टू, ठीक है, for I equal to one से I less than equal to five, और आपने लिखना I plus plus for J equal to one से J less than equal to I और J plus plus C out N लिख देता हूँ और N equal to N plus two लिख देते हैं यहाँ पर। ये इसके बाहर होगा, इसके अंदर, सॉरी, ओके। अब आपने क्या करना है, एन इक्वल टू वन इधर दे देना है, एन इक्वल टू वन यहाँ पर देना है, ओके। और यहाँ पर आप जब ये फॉल्स हो जाए तो C out endl for new line, control S run करके देखते हैं। ये देखिए one one three one three five one three five seven one three five seven nine. Guys ये था पहला तरीका। अब आपको दूसरा तरीका मैं बताता हूँ, इच्छा आपकी है कौन सा आपने अप्लाई करना है। तो दूसरे तरीके में ये है कि मैं रो अगर इसको देखूं, ये जो है ये देखिए ये क्या है, आई ये वन हो गया, कितनी एक रो से कहाँ तक हो रहा है, नौ तक। अगर मैं अपना वन टू नाइन लिख दूँ रो तो हो सकता जे को भी टू के ऑर्डर में इंक्रीज कर देता हूँ। तो वन टू इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पर नाइन और I equal to I plus two कर देते हैं, टू आई प्लस टू, ठीक है, और इसको हटा देता हूँ, ठीक है, जे इक्वल टू वन से J less than equal to I और J equal to J plus two कर देते हैं और इधर जे को ये प्रिंट करा देते हैं। ठीक है, देखिए आई की वैल्यू सबसे पहले वन हुई, ठीक है, कंडीशन ट्रू है तो अंदर आएगा। जे एक से लेके कहाँ तक चलेगा, आई तक, तो सबसे पहले एक प्रिंट हो गया। जैसे ही जे की वैल्यू यहाँ से टू इंक्रीज होगी, थ्री होगी, three less than equal to one, condition is false है, तो आपका लूप बाहर आ जाएगा, एंडल हो जाएगा, नई लाइन। अब आई की वैल्यू यहाँ से कितनी हो गई आपकी, थ्री हो गई है। ठीक है, three less than equal to nine, condition is true, तो जे एक से लेके कहाँ तक चलेगा, तीन तक चलेगा। तो सबसे पहले एक आएगा और फिर अगली बार तीन आएगा। तो उसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। ये देखिए गाइज, आपका इसमें भी वही प्रिंट होके आ रहा है। जो भी आपको पसंद आया आप वो अप्लाई कर सकते हैं। कमेंट करके बताइए कि आपको ये pattern कैसे लग रहे हैं, और आपकी भी अगर कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.